नमस्कार दोस्तों, मैं सश्वीप ओमार, आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल पर स्वाहत करते हूं आज की इस वीडियो में मैं आपको भुग्याल के बारे में बताओगा और बहुत सारे लोगों को नहीं की बताओगा तो जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूँ, उची पाड़ी में यानि की 3000-6000 मेटर तक की जो उची पाड़ी होती है उनमें जो घास के मैदान होते हैं उनको भुग्याल का जाता है हर साल भुग्याल को देखने के लिए परेलटक जो ट्रैकर्स होते हैं वो आते हैं वहाँ पर रुखते हैं, इस्टे करते हैं और वहाँ की बादियों का आनंद लेते हैं और हर किसी रमा करता है कि भुग्याल से रुखकर वहाँ की बादियों का आनंद ले तो वैसे तो काफी सारे उत्रकंड में बुग्याल है लेकिन आज में आपको पांच ऐसे बुग्यालों के बारे में बताने वारा हूँ योकि उत्रकंड नी इंडिया में ही नहीं बलकि पूरे वर्ड में काफी नेमस है तो चलिए शुरुआत करते हैं नमबर एक बेदनी बुग्याल 3354 मीटर की उचाई पर इस खूबसुरत बुग्याल तक पहुँचने के लिए आपको रिशिके सिकंड पर्याग मंदौली होते हुए वान पहुचना होगा वान से घने जंगलों के बीच गुजरते वे करीब 10 किलोमेटर की चड़ाई के बाद आप बेदनी के सौंदरे का लुफ्त ले सकते हैं इस बुग्याल के बीचों बीच फैली जीर यहां के सौंदरे में चार चाम लगा देती है बेदनी बुग्याल परसित रूपकुन ट्रेक के रास्ते में है नमबर दो चोपता बुग्याल भगवान तुंगनात महादेव के चर्णों में इस्थित गड़वाल उत्रकंड का स्वीजर लेंड कहे जाने वाले चोपता बुग्याल 2900 मीटर की उचाई पर गोपेश्वर उखीमट केदानाथ मार्क पर इस्थित है यहाँ बुग्याल सुगम है यहाँ कोई भी परेटक आसानी से पहुँच सकता है चोपता से हिमाले की चोटियों के नजदीक से दरसन किये जा सकते हैं चोपता से ही 8 किलोमेटर की दूरी पर दुगल बिट्टा नामक बुग्याल है उत्रकंड के चमोली जिले के जोसिमट से 12 किलोमेटर की दूरी पर 2600 मीटर की उचाई पर लोगप्रिया ओली बुग्याल इस्थित है विंटर गेंज में इसकींग का ये देश का एक बड़ा सेंटर है सर्दियों में यहां की ढलानों में इसकींग की जाती है और गर्मियों में यहां के बुग्यालों में खिले तरा तरा के और अलग अलग रंगों के फूल सैलानियों के लिए आकरशन का केंदर होते है नमबर चार पवाली काठा बुग्याल तीरी जिले में इस्थित तवाली काठा बुग्याल भी ट्रैकिंग के सौकिनों के बीच बहुत पड़सित बुग्याल है तीरी से घंसाली और गुत्तु होते वे इस बुग्याल तक पहुचा जा सकता है यह बुग्याल 11,000 फीट की उचाई पर इस्थित है यहां से केदारनाथ के लिए भी रास्ता जाता है यहां पाई जाने वाली दुरलब प्रजाती की वनस्पतियां वेग्यानिकों के लिए सोद का विशे बनी रहती है उत्रकासी गंगोत्री मार्ग पर भटवाडी से रैथल या बारसु गाउं होते हुए आप दयारा बुग्याल तक पहुच सकते हैं 10,500 फीट की उचाई पर इस्थित यह बुग्याल भी जन्नत की सैर करने जैसा ही है इसकी सुन्दर्ता को वहाँ जाकर ही महसूज किया जा सकता है हाला कि हजारों फीट की उचाई पर इस्थित इन इस्थानों तक पहुँचना हर किसी के लिए संभव नहीं है तो ये थे उत्रकंट की कुछ खिलमस भुग्याल आसा करता हूं आपको ये जानकर ये अच्छे लेकर हुई जानकर ये अच्छे लेकर हुई वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए नहीं अच्छा लगा तो आप दिसलाइक कर सकते हैं आगे ऐसी वीडियो और देखने के लिए आप चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें इस वीडियो के बारे में आपके कोई भी राए है तो आप कमिट सेक्षन में बता सकते हैं तो आज की वीडियो में बस लिख रहें मिलते हैं आपको नेक्स वर्णों में तब तक के लिए जय ही जय बाराओ